हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, खंड अ के बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे। इस प्रश्न को आप देख के पेपर देने जाइएगा, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न आपका क्या है, यदि कोई वस्तु एक उत्तल लेंस के सामने टू एफ वन दूरी पर रखी हो तो लेंस से उसके प्रतिबिंब की दूरी होगी, यानी कितनी दूरी पे वो प्रतिबिंब बनेगा, ठीक है। तो टू एफ वन पर यदि वस्तु को रखा जाता है तो उसका प्रतिबिंब जो होता है टू एफ टू के दूरी पे बनता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कि जू, जूल के ऊष्मीय उत्पादन के नियम का सूत्र आपको बताना है कि जूल के ऊष्मीय उत्पादन का नियम क्या है। तो इसका फार्मूला होता है कि आई स्क्वायर आर टी अपान चार दशमलव दो से यदि भाग देंगे तो उसका मान कैलोरी में हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, H equal to I square R T upon चार दशमलव दो से भाग देंगे तो जूल के ऊष्मीय उत्पादन के नियम का सूत्र ये वाला होगा, ठीक है। अगला देखिए तीसरा नंबर का, किसी उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब उल्टा व वस्तु के बराबर होता है तो वस्तु स्थित होगा। तो लेंस के द्वारा यदि आपको प्रतिबिंब उल्टा बनाना है और वस्तु के बराबर आकार के बनाना है तो वस्तु कहाँ पर आपका स्थित होगा, तो ये होगा आपका टू एफ वन पर ही स्थित होना चाहिए, ठीक है, जिससे आपका वस्तु का प्रतिबिंब उल्टा बने वस्तु के बराबर बने, तो उसे कहाँ पर रखेंगे, टू एफ वन पर रखेंगे। तो तीसरे का आपका सही जवाब होगा डी वाला, ठीक है। अगला देखिए आप, फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार बीच वाली अंगुली प्रदर्शित करती है, यानी बीच वाली अंगुली जो होता है किसको प्रदर्शित करती है, जैसे ये देखिए आपका होता है इस प्रकार से ये अंगूठा हो जाता है, ये अंगूठा से सटी हुई अंगुली होती है बीच वाली अंगुली, तो जो ये देखिए एफ को प्रदर्शित करता है, ये बी को प्रदर्शित करता है, ये आई को प्रदर्शित करता है। तो फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम क्या होता है इसे जरूर पढ़ लीजिएगा। ये आप इस अंगुली को यानी अंगूठा आपको बल को दिखाता है, दूसरा जो अंगुली होती है चुंबकीय क्षेत्र को, ये धारा की दिशा यानी बीच वाली अंगुली जो होती है धारा की दिशा को दिखाती है। तो यहाँ पे देखिए चालक पर लगने वाली बल की दिशा, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, चालक में प्रवाहित धारा की दिशा को, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि जो बीच वाली अंगुली जो होती है किसको दिखाती है, तो चालक में प्रवाहित धारा की दिशा को दिखाती है। जैसे देखिए ये अंगुली होती है तो ये अंगुली बीच वाली अंगुली मतलब ये आपके अंगु, बीच वाली अंगुली क्या होगा, ये चारों उंगली के बीच में आता है तो ये बीच वाली उंगली होती है जो धारा की दिशा को, और ये वाली उंगली जो होती है बी की दिशा को, और जो अंगूठा होता है बल की दिशा को दिखाता है। तो ये फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम होता है, ठीक है। पांचवा नंबर देखिए कि किसी धातु के तार की विद्युत प्रतिरोधकता निम्न पर निम्न में से किस पर निर्भर करती है, ठीक है। तो प्रतिरोधकता आर इक्वल टू फार्मूला होता है आर एल अपान ए होता है। तो आर जो होता है प्रतिरोधकता पर, लंबाई पर और अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल सभी पर निर्भर करता है। तो इसकी लंबाई पर, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर, प्राकृतिक पदार्थ पर, तो उपयुक्त सभी इसका ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है।
अगला देखिए प्रश्न, निम्नलिखित में किसके सामने रखी वस्तु का प्रतिबिंब सदैव सीधा, आभासी, छोटा बनता है? तो सदैव सीधा बनना चाहिए, आभासी और छोटा बनना चाहिए, तो किसके सामने रखेंगे? तो उत्तल लेंस, अवतल लेंस, अवतल दर्पण या समतल दर्पण। तो ये होता है आपका अवतल लेंस। अवतल लेंस के द्वारा जो होता है हमेशा सीधा, आभासी, छोटा प्रतिबिंब बनता है। और दर्पण के रूप में देखा जाए तो दर्पण में पूछेगा तो उत्तल दर्पण याद रखिएगा। उत्तल दर्पण में ये कंडीशन होता है। यहाँ लेंस के रूप में बताना तो लेंस के रूप में अवतल लेंस होगा ऑप्शन में, ठीक है। दोनों के द्वारा, चाहे अवतल लेंस हो चाहे उत्तल दर्पण हो, दोनों के द्वारा आपका सीधा, आभासी वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है। अगला देखिए, दूरदृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब बनता है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप दूरदृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष के बारे में जरूर पढ़िए। दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए कौन सा लेंस और निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए कौन सा लेंस का प्रयोग किया जाता है, ये पढ़ लीजिएगा। और दूरदृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब कहाँ बनता है ये जरूर आप पढ़िए। तो यहाँ पे दिया है सतवां नंबर का कि दूरदृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है। तो दूरदृष्टि दोष के कारण जो प्रतिबिंब बनता है वो रेटिना के पीछे बनता है। कहाँ बनता है? रेटिना से पीछे बनता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि दूरदृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब जो बनता है रेटिना जो होता है उसके पीछे बनता है। जबकि निकट दृष्टि दोष में क्या होता है, प्रतिबिंब जो होता है रेटिना के आगे बनता है। तो निकट दृष्टि दोष जब किसी व्यक्ति में रहेगा तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है, रेटिना के आगे बनता है। निकट दृष्टि दोष को दूर करना है तो कौन सा लेंस प्रयोग करेंगे, तो अवतल, ठीक है, अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। और दूरदृष्टि दोष को दूर करना है तो किस लेंस का प्रयोग करेंगे, तो उत्तल लेंस, ठीक है, उत्तल लेंस। तो इन प्रश्नों को याद रखिएगा जितने प्रश्न बताए हैं। अब देखिए आपके सामने अगला है उपखंड ख कि copper C U, aluminium A L, silver A G और आयरन एफ ई धातुओं में से विद्युत की सर्वश्रेष्ठ कुछ सुचालक धातु कौन सा होता है? सबसे अधिक जो सुचालक धातु होता है वो होता है सिल्वर। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि इन सब में सबसे ज़्यादा चालक किसका होता है, तो सिल्वर का होता है। अगला, खाने के सोडे का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो खाने के सोडे का रासायनिक सूत्र होता है N A H C O three होता है। इसके अलावा ये धावन सोडा का होता है N A two C O three धावन सोडा का, यह सोडियम क्लोराइड नमक का फार्मूला है, ये अमोनिया नौसादर का फार्मूला है, अमोनिया कहिएगा या नौसादर का फार्मूला कहिएगा, ठीक है। दसवां नंबर देखिए, जब किसी कम सक्रिय धातु को अधिक सक्रिय धातु के धनायनों के विलयनों में डाला जाता है तो क्या प्रदर्शित होगा? कोई क्रिया नहीं होगा, सक्रिय धातु का विस्थापन होगा, कम सक्रिय धातु का विस्थापन होगा या हाइड्रोजन का विस्थापन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि कोई क्रिया नहीं होता। क्यों नहीं होता? कि जब किसी कम क्रियाशील जो धातु को होता है ना, अधिक क्रियाशील धातु के साथ विलयन में डालते हैं तो कोई क्रिया नहीं होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है।
अगला देखिए, निम्न में से कौन सी धातु शीतल व गर्म दोनों दशाओं में जल से अभिक्रिया नहीं करती है? यानी कि आपको चाहे शीतल हो चाहे गर्म जल हो, किसी भी अभिक्रिया मतलब वो अभिक्रिया आपका नहीं करता है। तो ये होता है आपका आयरन। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो शीतल व गर्म दोनों दशाओं में जल के साथ जो क्रिया नहीं करता है वो होता है आयरन आपका होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो ग्यारह का सही डी डी हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए बारह नंबर का, निम्न में से सजाती युग्म बताना है। देखिए सजाती युग्म के बारे में आपको कई बार बताएँगे, जब भी सजाती युग्म आपको छांटना रहेगा तो आपको तो सी एच टू का अंतर उसमें बस आना चाहिए। यदि उसमें सी एच टू का अंतर आएगा तो वही आपका क्या हो जाएगा, सजाती युग्म हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं ऑप्शन को, फिर इसके बाद देखते हैं। देखिए दो को कार्बन है तो एक को कार्बन है, दो कार्बन से एक कार्बन घटाएंगे तो एक कार्बन बचेगा, लेकिन चार में से चार जाएगा तो हाइड्रोजन की संख्या नहीं बचेगा वहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता है। साथ में देखिए कि यहाँ पे दो कार्बन, यहाँ पे एक घटाएंगे तो एक कार्बन ही बचे, जैसे एक दो को कार्बन है, दो को कार्बन से एक कार्बन घटाएंगे तो एक कार्बन बचेगा। लेकिन हाइड्रोजन की संख्या देखिए तीन एक चार इधर है तो तीन एक चार इधर, तो दोनों साइड में हाइड्रोजन की संख्या बराबर है तो घटाएंगे तो हाइड्रोजन की संख्या यहाँ पे नहीं बचेगा। ये भी ऑप्शन नहीं होगा, ये भी ऑप्शन नहीं होगा। जबकि यहाँ पे देख लीजिए एक कार्बन है, जबकि यहाँ पे एक दो कार्बन है, दो कार्बन होने के कारण क्या होगा, दो कार्बन से एक कार्बन घटाएंगे तो एक कार्बन बच जाएगा। हाइड्रोजन की संख्या देखिए तीन एक चार हाइड्रोजन है, जबकि इधर दो हाइड्रोजन है, तो चार में से दो गया दो, तो सी एच टू बच जाएगा। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए तेरह नंबर का कि आयरन का निम्न में से कौन सा ऑक्साइड आयरन की जलवाष्प से देर तक अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप प्राप्त होता है? तो इसमें सही जवाब क्या हो जाएगा आपका, तो इसका सही जवाब होगा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, या फिर थ्री ओ फोर हो जाता है, ठीक है। देखिए उपखंड ग देखिए आप, मटर के लंबे पौधे का क्रॉस बौने पौधे से कराने पर प्रथम एफ वन में उत्पन्न पौधा कैसा होगा? तो सभी बौने होंगे आपके, या लंबे और बौने होंगे, या केवल लंबे होंगे, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जब एफ वन पीढ़ी में उत्पन्न पौधा जो होता है केवल लंबा पौधा प्राप्त होता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए कि दी गई आकृति ए से लेकर डी को पहचानिए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। इसका मतलब ए किसको दिखाता है, बी किसको दिखाएगा, सी किसको दिखाएगा और डी किसको दिखाएगा, यही बताना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे जो ए होता है कैलिक्स को दिखाता है, किसको दिखाता है, कैलिक्स को। और बी जो होता है ये जो भाग होता है ये वलकुट होता है, और जो ये सी वाला भाग, ये अंदर वाला भाग जो है ये वृक्क स्तंभ को दिखाता है, और ये जो होता है मूत्र वाहिनी को दिखाता है, यानी ये मूत्र मार्ग को दिखाता है। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या हो जाएगा, डी वाला मूत्र वाहिनी है, तो यहाँ पे देखिए ये पहले वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा। डी जो होता है मूत्र वाहिनी को दिखाएगा, सी वृक्क स्तंभ को दिखा रहा है, और बी वाला वलकुट को, और ए जो होगा कैलिक्स को दिखाएगा, ठीक है।
अगला देखिए सोलह नंबर का कि पौधों में जड़ों से पत्तियों तक पानी ले जाने का काम कौन करता है? तो जाइलम करता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। फ्लोएम के बारे में याद रखिएगा कि ये खाद्य पदार्थों का परिवहन करता है। सत्रहवां नंबर देखिए कि जो मेडुला ऑब्लांगेटा का कार्य होता है, तो ये प्रश्न याद रखिएगा आप लोग कि जो मेडुला आबला मेडुला आबलांग ऑब्लांगेटा का कार्य क्या है, ठीक है। तो देखिए इसका जो कार्य होता है कि अनैच्छिक क्रियाओं पर नियंत्रण करना होता है। तो इस प्रश्न का सही जो बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। मेडुला ऑब्लोंगेटा का जो कार्य होता है अनैच्छिक क्रियाओं पर नियंत्रण करना होता है। अट्ठारह देखिए कि अंडाणु उत्पन्न होता है, तो अंडाणु जो होता है कहाँ पे उत्पन्न होता है? तो ये होता है आपका अंडाणु अंडाशय में उत्पन्न होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि अंडाणु जो उत्पन्न होता है अंडाशय में होता है। अगला देखिए उन्नीस नंबर का कि निम्न में से कौन सा एक केवल जंतु में पाया जाता है? तो जो जंतु में केवल पाया जाता है वही आपको बताना है। श्वसन, तंत्रिका तंत्र, हार्मोन, वृद्धि। तो जो जंतुओं में केवल पाया जाता है वो होता है तंत्रिका तंत्र। तंत्रिका तंत्र जो होता है केवल जंतुओं में पाया जाता है। अगला प्रश्न देखिए बीसवां नंबर का कि वह जैव प्रक्रम जिसके द्वारा हानिकारक पदार्थों का निष्कासन शरीर से होता है वह क्या कहलाता है? तो उसे कहते हैं उत्सर्जन। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि आप शरीर से हानिकारक पदार्थ जो बाहर निकलता है उस प्रक्रिया को कहते हैं उत्सर्जन। यहाँ पे अब देखिए उपखंड का ये वर्णात्मक प्रश्न है, जो प्रश्न बताने वाले इन प्रश्नों को एक बार आप देख लीजिएगा। पहला प्रश्न है कि नेत्र के समंजन क्षमता से क्या तात्पर्य है, समझाइए। देखिए समंजन क्षमता मतलब होता है कि नेत्र में फोकस दूरी को एडजस्ट करके वस्तुओं को देखने में जो सहायक होता है वही उसका क्या कहलाता है, समंजन क्षमता कहलाता कहलाता है। इसको देख लीजिए प्रश्न को। इसके अलावा देखिए ए से बी के मध्य तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करना, तुल्य प्रतिरोध जो कैसे ज्ञात करेंगे, देखिए एक और एक और दो क्या हो जाएगा, समांतर क्रम में है, तो ये आपके समांतर क्रम के हिसाब से लगाइएगा। हल करने के बाद ये दोनों आपस में श्रेणी क्रम में हो जाएगा, तो इसको आप लगा लीजिएगा, ठीक है। देखिए इसके बाद है कि आप एक दीवार से कमर लगाए कमरे में बैठे हैं, एक इलेक्ट्रॉन किरण पुंज पीछे से दीवार से सामने की दीवार की ओर क्षैतिज प्रक्रम करता हुआ आपके दाएँ से एक शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र द्वारा विक्षेपित होता है। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा आपको बताना है, तो ऐसे प्रश्न को आप हल कर लीजिए। अगला देखिए 200 वोल्ट के मेंस से एक 25 वाट के बल्ब को जोड़ा जाता है, तो बल्ब से होकर बहने वाली धारा का मान ज्ञात करना है। तो इसको कैसे ज्ञात करेंगे, तो देखिए ये फार्मूला आपका जो होता है पी इक्वल टू क्या होता है, वी आई होता है, P equal to V I होता है। तो यहाँ से आई बराबर क्या हो जाएगा, वी बटा के आ, क्या हो जाएगा, पी बटा के भी हो जाएगा ना। भी को पक्षांतर करें, देखिए पी का मान कितना है, पच्चीस वाट है, तो पच्चीस बटा के क्या कर लेंगे यहाँ पे? दो सौ कर लेंगे। और इसी को हल कर देखिए, पच्चीस के पच्चीस पच्चीस वाट है दो सौ। यार एक बटा के आठ एम्पियर हो जाएगा, दशमलव में बदलना होगा तो आठ का भाग एक में देखिए बदल लीजिएगा तो ये एम्पियर में हो जाएगा, ठीक है। अगला है कि लारेंज बल क्या है, इसके नियम के आधार पर प्राप्त सूत्र की व्याख्या कीजिए, इस प्रश्न को साथ में तैयार कर लीजिए। इसके अलावा अथवा में देखिए सवाल दिया है कि प्रकाश के परावर्त प्रकाश के अपवर्तन से आप क्या समझते हैं, प्रकाश की उत्क्रमणीयता को समझाइए, टोटल छः नंबर का, इस प्रश्न को भी साथ में आप तैयार कीजिए। इन प्रश्नों को देखिए, देख के चले जाइए। सिर्फ केवल पांचवा है कि सर्वप्रथम किस अकार्बनिक यौगिक को प्रयोग करके प्रयोगशाला में कार्बनिक यौगिक का निर्माण किया गया, रासायनिक समीकरण भी लिखिए। तो जो सर्वप्रथम जो आपका अकार्बनिक यौगिक के रूप में प्रयोगशाला में कौन सा कार्बनिक यौगिक प्रयोग किया गया था, तो वो था यूरिया। आप इन प्रश्न को सही से पढ़ लीजिए। इसके अलावा खाद्य पदार्थ में जैसे दही, इमली, संतरा, सिरका में उपस्थित अम्ल का नाम बताना है, इसको जरूर पढ़िए कि दही में आपका कौन सा अम्ल होता है, तो लैक्टिक अम्ल होता है, इमली में टार्टरिक अम्ल होता है, और संतरा और सिरके में इस तरह आप याद करके चले जाइए, ठीक है। अगला देखिए, कापर की छड़ को सिल्वर नाइट्रेट एजियो थ्री के विलयन में डालने पर कुछ समय बाद विलयन का रंग नीला हो जाता है। विद्युत रासायनिक श्रेणी के आधार पर उसको समझाना है, ठीक है। इस प्रश्न को भी आप देख लीजिए। अगला देखिए कि निम्न अभिक्रिया में यक्स तथा वाई क्या है, उनके सूत्र या नाम का प्रतीक बताना है कि यहाँ पे आपको यक्स के जगह पे क्या भरा जाएगा, वाई की जगह पे क्या भरा जाएगा। इस प्रकार से आपको ये पूरे समीकरणों के एक बार देख लेना है, ठीक है। अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित रासायनिक समीकरणों को संतुलित करना है। संतुलित करने का मतलब होता है कि बाएँ पक्ष में परमाणु की संख्या और दाएँ पक्ष में परमाणु की संख्या आपको बराबर करना होता है। तो ये आपको समीकरण संतुलित करना कई बार बताया है, तो ये दोनों समीकरणों को आप एक बार देख लीजिए। अगला सवाल देखिए, साबुनीकरण प्रक्रिया से आप क्या समझते हैं, वर्णन करना है। इस प्रश्न को साबुनीकरण वाला जो है हाइड्रो दे, देखिए यहाँ पे हाइड्रोजनीकरण, हाइड्रोकार्बन, साबुनीकरण, ये क्या होता है, इस पर टिप्पणी लिखने के लिए पेपर में जरूर आएगा, तो इस प्रश्न को आप जरूर एक बार देख के चले जाइए। इसके साथ में एथेनोइक अम्ल के भौतिक गुणों पर टिप्पणी लिखिए। अगला प्रश्न है कि हाइड्रोजनीकरण की क्रिया क्या होता है, कार्बनिक पदार्थों के नाम बताइए, उचित उदाहरण द्वारा हाइड्रोजनीकरण की क्रियाविधि को समझाइए। इस प्रश्न को भी साथ में आपको तैयार करना है। अगला देखिए कि खाद्य श्रृंखला से आप क्या समझते हैं, स्पष्ट कीजिए। तो खाद्य श्रृंखला आप सभी को बताएँ हैं, ये प्रश्न आप तैयार कीजिए। जनन स्वास्थ्य पर एक टिप्पणी लिखना है आपको। इसके अलावा नौ नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में से किन्हीं चार पर अंतर स्पष्ट करना है कि शुद्ध एवं संकर जाति क्या है, संयुग्मी विषम युग्मजी क्या होता है, प्रभावी अप्रभावी लक्षण क्या होता है, संकर और संकरण क्या होता है, परीक्षण संकरण एवं पूर्वज संकरण से आप क्या समझते हैं, इन सभी पे आपको टिप्पणी लिखना है।
इसके साथ में थायराइड ग्रंथि का चित्र सहित वर्णन करना, इस प्रश्न को देख लीजिए एक बार। निषेचन के पश्चात फल व बीज के निर्माण को समझाइए तथा बीजों के अंकुरण पर संक्षिप्त आपको टिप्पणी लिखना है। अथवा में कि मानव के सबसे बड़ी पाचन ग्रंथि कौन सी है, इसके बारे में आपको सभी लिखना है। तो सभी प्रश्नों के एक बार आप देख के सरसरी निगाहों से बस चले जाइए। आप इन प्रश्नों को देखे रहेंगे तो आप इसका आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।